नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव Current Affairs Program में मैं पोखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। तो एक से लेके सात अगस्त तक के जो current affairs है उसको लेकर मैं आ चुका हूं और बिना टाइम को वेस्ट करे वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले आते हैं किस पर, तो खाली स्लाइड पर। अब खाली स्लाइड मतलब आप समझ जाइए कि यहाँ पर बात किसकी होने वाली है, तो बात होने वाली है एक साहित्यकार की। चलिए, तो जो आज की साहित्यकारा हैं उनका नाम क्या है, तो डॉक्टर शैल चंद्रा जी, डॉक्टर शैल चंद्रा। अब आप लोग एक स्टोरी को याद रखना, ठीक है। स्टोरी क्या है, तो ना इक्कीसवीं सदी, कौन सी सदी, इक्कीसवीं सदी की ना एक विडंबना है। इक्कीसवीं सदी की क्या है, एक विडंबना है। विडंबना क्या है कि गुड़ी कैसे हो गई है, तो सुनी। तो स्टोरी क्या है याद रखना, इक्कीसवीं सदी की ये विडंबना है कि गुड़ी सुनी हो गई है। गुड़ी समझते हैं, तो गुड़ी मतलब दक्षिणी छत्तीसगढ़ में लगभग स्थल कह सकते हैं। सुने हो ना, देवगुड़ी, देवस्थल, तो गुड़ी मतलब स्थल। तो इक्कीसवीं सदी की विडंबना है कि गुड़ी जो है वो सुनी हो गई, ठीक है। अच्छा, गुड़ी मतलब स्थल। चिड़िया लोग जिस स्थल में रहते हैं उसको क्या बोलते हैं, घोंसला, हाँ कि ना। और ये सब सुना हो गया है तो इसको फिर से बसाना पड़ेगा। तो बसाने के लिए क्या चाहिए, तो चाहिए जुनून। क्या चाहिए बसाने के लिए, फिर से जुनून चाहिए। तो मैंने क्या बताया, साहित्यकार क्या याद रखना है, डॉक्टर शैल चंद्रा, ठीक है। और रचनाएं कैसे याद करनी है, तो इक्कीसवीं सदी की विडंबना है कि गुड़ी सुनी हो गई। गुड़ी का मतलब स्थल, चिड़िया लोग के रहने का स्थल घोंसला, इसको फिर से बसाना है तो क्या चाहिए, जुनून। चलिए अब रचनाओं पर आते हैं। तो पहली रचना है इनकी इक्कीसवीं सदी में भी। पहली रचना क्या है, इक्कीसवीं सदी में भी। दूसरी रचना है विडंबना। तीसरी रचना जो है ना, इसके लिए थोड़ा सा मिटाना पड़ेगा।
है गुड़ी अब सुनना होगे। तो तीसरी गुड़ी अब सुनना होगे, पढ़ के ही लग रहा है कि ये छत्तीसगढ़ी में है। अगला क्या है? घोंसला। और अगला है जुनून और अन्य कहानियां। क्लियर है? तो रचनाएं इनकी क्या क्या है? तो पहली रचना है 21वीं सदी में भी, दूसरी है विडंबना, तीसरी क्या है गुड़ी अब सुनना होगे, फिर है क्या घोंसला, और उसके बाद है जुनून और अन्य कहानियाँ। चलिए अब इसमें से आपको ध्यान रखना है कि गुड़ी अब सुनना होगे ये छत्तीसगढ़ी में है और बाकी सब जो है वो हिंदी में है। तो गुड़ी अब सुनना होगे जो है ये किस में है? तो ये छत्तीसगढ़ी में है, ठीक है, और बाकी सब जो है वो किस में है? हिंदी में। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे, ये जो साहित्यकार हैं उनको आप याद कर लीजिएगा। चलिए अब क्या करते हैं, तो लास्ट वीडियो के क्वेश्चंस के आंसर देख लेते हैं। उज्जवल भारत उज्जवल भविष्य कार्यक्रम बिजली से संबंधित था, ध्यान होगा आपको। अगला क्या था, हाल ही में छत्तीसगढ़ में किस जिले में भूकंप के झटके, तो कोरिया बताया था, ध्यान होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, मौका छूटे ना अभियान ब्रेस्ट फीडिंग या स्तनपान से संबंधित था ये, ठीक। नेक्स्ट क्या था, वजन त्योहार, तो 1 से 13 अगस्त तक इसको मनाया जाएगा। और फाइनली लास्ट क्वेश्चन क्या था, सही कथन, मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ ये जो चल रहा है ये छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग द्वारा इसका पहल किया गया है, तो ये तो ठीक बात है। सेकंड क्या है, महिलाओं को चिकित्सा स्वास्थ्य संबंधी जानकारी नहीं, इनके संवैधानिक अधिकार और कानून के संबंधित इनको क्या दी जाएगी, जानकारी दी जाएगी। तो सेकंड स्टेटमेंट क्या है, गलत है। तो यही पूछा है कि सही का चयन करें, तो सिर्फ क सही है, ऑप्शन ए में देखिए आपको मिल जाएगा। क्लियर है। चलिए तो इस 1 से 7 तारीख के बीच के जो इंपॉर्टेंट current affairs हैं इनको देख लेते हैं। सबसे पहले क्या है, भोर बंधन राखी। तो राखी या रक्षाबंधन का जो त्यौहार है ना, इसे कब मनाते हैं हम लोग? वाह, हाँ अब ठीक है। तो जो सावन का महीना होता है ना, वही मेरे नौना नैना सावन भादो वाला सावन, हाँ, तो वही जो सावन है ना, उसका जो अंतिम दिन रहता है, मतलब पूर्णिमा या छत्तीसगढ़ी हम कहो तो पुन्नी के दिन इसे मनाया जाता है। श्रावण मास की पूर्णिमा के दिन क्या किया जाता है, रक्षाबंधन का त्योहार मनाया जाता है। इस बार कितने तारीख को पड़ रहा है, 11 अगस्त के दिन पड़ रहा है ये। क्लियर है, इतना चीज को समझ गए। अब छत्तीसगढ़ में एक ठो जिला है जिसका नाम क्या है, बिकट हालत का आज यार, कबीरधाम। क्या नाम है जिले का? कबीरधाम। ठीक है, अब यहाँ पर बिहान की महिला स्व सहायता जो समूह है, ठीक है, आपको एक चीज़ मैं ऑलरेडी पुराने वीडियोस में कवर कर चुका हूँ, फिर से बता देता हूँ। National rural livelihood mission Bihaan या राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन बिहान जो है, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य या ऑब्जेक्टिव है कि जो ग्रामीण परिवार हैं उन्हें आजीविका प्रदान करना। कैसे? तो उनके लिए स्वरोजगार जो है उनके नए-नए अवसरों का क्या करना, सृजन करना। तो जो रूरल फैमिलीज हैं उनके लिए सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के नए-नए अपॉर्चुनिटीज़ को डेवलप करना, ताकि उन लोग को क्या मिल सके, रोजगार या लाइवलीहुड मिल सके। इस योजना का क्या है उद्देश्य है। इस योजना को ऑलरेडी पुराने वीडियोस में देख चुके हैं, अगर आप लोग रेगुलरली मेरे वीडियोस को फॉलो कर रहे होंगे तो आपको याद में आ जाएगा। क्लियर है? तो ये जो योजना है, इस योजना के अंतर्गत महिलाओं का सेल्फ हेल्प ग्रुप, स्व सहायता समूह बनाया जाता है। समझ में आया? क्लियर है? तो वही लिखा है बिहान, ये जो योजना के अंतर्गत स्व सहायता समूह या विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बने हैं। क्लियर है? अब ये लोग क्या कर रहे हैं, अपना रोजगार सृजन करने के लिए राखी बना रहे हैं। अब राखी का नाम क्या रखा गया है इस बार? ब्रांड नेम है भोर बंधन। क्या नाम है राखी का ब्रांड नेम इस बार? भोर बंधन राखी। क्लियर है? तो इस ब्रांड की राखियां ये लोग बना रहे हैं। तो कौन से जिले में बन रहा है? कबीरधाम में बन रहा है। क्लियर है? तो बड़े ऑर्गेनिक तरीके से बना रहे हैं लोग। किस किस चीज़ का इस्तेमाल कर रहे हैं तो देखना, धान, चावल, गेहूं, लौकी, इन सब के बीज जो है उसको इस्तेमाल करके राखियों को बनाया जा रहा है। तो इसके अनेक फायदे हैं। स्थानीय छत्तीसगढ़ की जो संस्कृति है, कल्चर है, कैसा है? तो हमारी जो संस्कृति है मुख्य रूप से ग्रामीण संस्कृति है, और किससे संबंधित है? तो कृषि से संबंधित है। तो ये सारी चीज़ें उसी चीज़ को दर्शा रही है। क्लियर है ये? दूसरा, अब ये जो राखी है इनको बेचा जाएगा, तो जब बेचेंगे तो ये जो समूह है इनके महिलाओं को क्या मिलेगा? पैसा, तो रोजगार भी मिल गया। समझ में आया? अब बेचने के लिए बेचेंगे कहाँ पर? तो ये जो कबीरधाम जिला है ना, यहाँ पर सी मार्ट में, इसके अलावा कलेक्टरेट परिसर, ठीक, तो सी मार्ट में, कलेक्टरेट में, इसके अलावा यहाँ पर सुमित बाजार, फिर ये जो कबीरधाम जिला है, आपको पता होगा कि यहाँ पे चार विकासखंड है। क्या क्या है? बोडला, कवर्धा, उसके बाद क्या है, पंडरिया और सहसपुर लोहारा, चार विकासखंड है। मेरा जिला वाला वीडियो देखे हो नहीं जी? ठीक, तो बोडला है, कवर्धा है, पंडरिया है, सहसपुर लोहारा, चार विकासखंड है। अब सभी ये जो विकासखंड है यहाँ पर क्या होगा, तो जनपद पंचायत होगा कि नहीं होगा? तो ये जो जनपद पंचायत है वहाँ पर भी, सुमित बाजार में भी, कलेक्ट्रेट परिसर में भी और सी मार्ट में, हर जगह क्या किया जाएगा, स्टॉल लगाया जाएगा, जहाँ पर ये जो भोर बंधन राखी है ना, उसकी बिक्री की जा सकेगी। समझ में आया? तो इस स्लाइड को फिर से एक बार सरसरी नज़र से बता देता हूँ। सबसे पहले देखें राखी त्यौहार कब मनाते हैं, क्लियर है ये, इस साल कौन सा डेट पड़ रहा है। फिर मैंने क्या बताया, बिहान योजना, इस योजना का उद्देश्य। फिर मैंने बताया इस योजना के अंतर्गत जो महिला स्व सहायता समूह या विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप है वो लोग राखी बनाए हैं, और राखी बनाए हैं तो राखी जो है उसका ब्रांड नेम क्या रखे हैं, भोरबंधन रखे हैं। कैसे बनाते हैं, तो धान, चावल, गेहूं, लौकी, इसका बीज यूज़ करके बनाते हैं। कहाँ बिकता है, सी मार्ट, कलेक्ट्रेट में, सुमित बाजार। उसके अलावा इस जिले में जो जनपद पंचायत है वहाँ पर भी इसके स्टॉल्स लगाए गए हैं। क्लियर है? क्वेश्चंस की बात करें, देखिए अगर क्वेश्चंस की बात करें ना तो ये टॉपिक डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले मैं प्री की बात करता हूँ, येलो कलर से प्री को बताता हूँ। तो सबसे पहले पूछेगा कि राखी जो है इसका ब्रांड नेम क्या था, भोरबंधन। फिर जिला पूछ सकता है तो कबीर धाम। क्लियर है ये? तो ये दो पॉइंट एकदम प्री के लिए इंपॉर्टेंट है। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे तो पेपर नंबर पाँच जो है उसमें महिला सशक्तिकरण जो है, विमेन एम्पावरमेंट, उससे संबंधित अगर कोई क्वेश्चन आए हैं तो आप एग्जाम्पल के लिए इसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। या महिला सशक्तिकरण से संबंधित अगर कोई ऐसे आता है तो भी इसके फैक्ट को यूज कर सकते हैं कि बिहान जो है उसके अंतर्गत महिला स्व सहायता समूह लोग क्या कर रहे हैं, बहुत सारा काम कर रहे हैं, जिसमें से एक क्या है, भोरबंधन ब्रांड से राखी बनाना। क्लियर है? तो आर्थिक दृष्टिकोण से, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से महिला जो है वो उनका सशक्तिकरण हो रहा है या एम्प्लॉयमेंट हो रहा है। क्लियर है? तो थर्टी वर्ड्स या सिक्सटी वर्ड्स का एक क्वेश्चन ऐसे आ सकता है। इसके अलावा ऐसे जो है उस ऐसे में आप इसको क्या कर सकते हैं यूज़, तो सेवन फिफ्टी वर्ड्स का ऐसे आ जाएगा तो उसमें यूज़ कर सकते हैं। प्री में आपको बता ही दिया हूँ कि प्री में कैसे यूज़ आ जाएगा इसका। क्लियर है ये? चलिए तब नेक्स्ट स्लाइड देख लेते हैं। तो नवीन नामकरण जो है इसकी घोषणा हुई है।
किस किस क्षेत्र का नामकरण हो रहा है? तो पहले चंदखुरी, चंदखुरी का जिला कौन सा है भाई? Raipur है। गिरौदपुरी ये बलौदा बाजार में है, और सोना खान ये भी कहाँ पर है? बलौदा बाजार में। क्लियर है। चंदखुरी आप सबको पता है कि यहाँ पर बहुत फेमस मंदिर है, कौन सा? कौशल्या माता मंदिर। तो स्टोरी क्या है? स्टोरी ये है कि माता कौशल्या जो कि राम जी की क्या थी? माता थी, वो यहीं की थी, और यह जो है राम जी का क्या है? ननिहाल है। क्लियर है। तो ये जो चंदखुरी है यहाँ पर कौशल्या माता का मंदिर है, इसलिए इसका नामकरण किया जाएगा माता कौशल्या धाम चंदखुरी। ठीक है। गिरौदपुरी आप जानते ही हैं। तो सतनाम पंथ के जो प्रवर्तक हैं, सतनाम कम्युनिटी जो है उसके प्रवर्तक, प्रवर्तक मतलब जिन्होंने उस कम्युनिटी को क्या की, स्टार्ट किया या फाउंड किया, नाम क्या था? गुरु घासीदास। तो गुरु घासीदास जो है उनकी जन्मस्थली है गिरौदपुरी। गिरौदपुरी क्या है? उनकी जन्मस्थली, बर्थ प्लेस। क्लियर है ये। इसलिए गिरौदपुरी का नाम क्या रखा जाएगा? बाबा गुरु घासीदास धाम गिरौदपुरी, उनका बर्थ प्लेस है इसलिए। और चंदखुरी को क्या बोलेंगे? माता कौशल्या धाम चंदखुरी। माता कौशल्या धाम चंदखुरी, बाबा गुरु घासीदास धाम गिरौदपुरी। अच्छा, चंदखुरी के बारे में आपको पता है ना, राम वनगमन पथ जो योजना है उसकी शुरुआत कहाँ से हुई है? तो चंदखुरी से हुई है ना, ध्यान रखेंगे। ठीक है। सोना खान तो आपको पता ही होगा, सोना खान जो है इसके जमींदार थे वीर नारायण सिंह। क्लियर है ये। और अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति में छत्तीसगढ़ में जितनी भी घटनाएं हुई या जितने कंटेम्प्रेरी इवेंट्स थे छत्तीसगढ़ में, 1857 का जो रिवोल्ट था उसके, उसमें से एक महत्वपूर्ण विद्रोह था जिसका नाम क्या था? सोना खान विद्रोह। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? सोना खान रिवोल्ट। इसके क्या थे ये? ना, अरे रहनगा, इसके क्या थे ये? नायक, मतलब लीडर थे। कौन? वीर नारायण सिंह। समझ में आया? अंततः क्या हुआ था? 10 दिसंबर अट्ठारह सौ सत्तावन, 1857 को क्या किया गया था? तो वीर नारायण सिंह जी है ना, इनको फांसी दी गई थी। कहाँ पर फांसी दी गई थी? तो इनको फांसी दी गई थी जय स्तंभ।
जय स्तंभ चौक Raipur में फांसी दी गई थी। अब बहुत से लोग बोलते हैं तोप से उड़ाया गया था करके, ग्रंथ एकेडमी में फांसी लिखा है तो मैं फांसी मान रहा हूँ, समझ में आया। तो इनको जयस्तंभ चौक पर 10 दिसंबर अट्ठारह सौ सत्तावन के दिन क्या दी गई थी? फांसी। और छत्तीसगढ़ में स्वतंत्रता आंदोलन या छत्तीसगढ़ में फ्रीडम मूवमेंट के प्रथम शहीद, फर्स्ट शहीद या फर्स्ट मार्टियर कहा जाता है किनको? वीर नारायण सिंह जी को। समझ में आया? तो थोड़ा थोड़ा तीनों के बारे में मैंने बता दिया है। चंदखुरी माता कौशल्या धाम चंदखुरी, गिरौदपुरी बाबा गुरु घासीदास धाम गिरौदपुरी और सोना खान को शहीद वीर नारायण सिंह धाम सोना खान के नाम से जाना जाएगा। फिलहाल में मतलब जब मैं वीडियो बना रहा था तब तक इसका राजपत्र नहीं आया था, लेकिन बहुत जल्द ही इसके राजपत्र आ जाएंगे और सरकार इसको क्या कर देगी, नोटिफाई कर देगी, अधिसूचित कर देगी कि नाम बदल गया है। क्लियर है ये बात? तो चंदखुरी, गिरौदपुरी और सोना खान, यहाँ पर बेसिकली तीन जगह नाम बदले हैं। थोड़ा सा मैप पर भी देख लेते हैं। <clears throat> तो ये हमारा Raipur जिला है और Raipur जिला है, यहाँ पर है हमारा चंदखुरी, इसका नाम बदला गया है माता कौशल्या धाम चंदखुरी के नाम से। उसके बाद ये क्या है आपका, तो ये है गिरौदपुरी, बाबा गुरु घासीदास धाम गिरौदपुरी नाम पड़ गया है। और ये क्या है आपका, बलौदाबाजार जिले में ही सोना खान, शहीद वीर नारायण सिंह धाम सोना खान, ये नाम हो गया है। क्लियर है? तो बलौदाबाजार जिले में गिरौदपुरी सोना खान और चंदखुरी कहाँ पर है, तो Raipur जिले में, Raipur डिस्ट्रिक्ट में। क्लियर है ये? ठीक। तो ये तीन नाम आपको क्या कर सकता है, तो basically pre point of view से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको पूछेगा नाम जो है वो बदल के क्या किया गया है। ठीक है, चलिए अगला क्या है, माउंट एल्ब्रूस की चोटी पर फहरेगा क्या तिरंगा। ठीक है, कौन फहराएगा, तो छत्तीसगढ़ की पर्वतारोही हैं अंकिता गुप्ता जी। तो माउंटेनियर हैं छत्तीसगढ़ की अंकिता गुप्ता जी। एक क्वेश्चन बड़ा फेमसली आता है प्री में, खिलाड़ी का नाम देता है, पूछता है किस जिले से या किस खेल से, तो अंकिता गुप्ता जी को पूछेगा किस स्पोर्ट से, तो पर्वतारोहण माउंटेनियरिंग से। कहाँ की हैं डिस्ट्रिक्ट, तो कबीर धाम। क्लियर है ये बात? ठीक है। तो बेसिकली क्या है, हम इस साल आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, 75वीं वर्षगांठ वाली, क्लियर है। और इसी को कमेमोरेट करने के लिए, मतलब और इसको यादगार बनाने के लिए ये क्या करेंगी, 15 अगस्त को माउंट अल्ब्रूस जो है उसकी चोटी पर चढ़ के तिरंगा को फहराएंगी। तो ट्राई कलर जो है उसको हॉइस्ट करेंगी 15 अगस्त के दिन, कहाँ पर, माउंट अल्ब्रूस। अब ये माउंट अल्ब्रूस कहाँ है, चलो आप लोग को दिखाते हैं माउंट अल्ब्रूस। हाँ आ जाओ, जल्दी आ जाओ। ये देख, ये मानत नहीं है बात लगाए मना। आगे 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 सरपंच आगे। चलिए, तो ये बेसिकली क्या है, तो ये हमारा प्यारा भारत है, आपको दिख रहा होगा भाई, ठीक। अब मैं सर्च करता हूँ माउंट अल्ब्रूस, ठीक। तो माउंट अल्ब्रूस जो है ये सीधा पहुंच गया दिखाने के लिए। अब ये जो माउंट अल्ब्रूस है ना, अब इसका एक नंबर फोटो घलो दिखात ना थ्री डी में कि कैसे है माउंट अल्ब्रूस। तो तहु मन देखाओ का है, चढ़ उठ तो सकन नहीं, बिकट ऊंच है, कौन चढ़ी देखल ले हमन का ई कर ले देख लेते हैं। छत्तीसगढ़िया आदमी मन के ना अलग सिस्टम है, लेन ते कर लेन भैया मैं देख लूँगा नहीं लागे करके, ठीक है। चलिए, तो ये है माउंट अल्ब्रूस। और एक मिनट, ये पूरा लोड नहीं हुआ है, हो गया। चलिए अब थोड़ा सा आपको बताते हैं। तो ये जो है ना, ये है अल्ब्रूस की चोटी। तो ये हो गया क्या, माउंट अल्ब्रूस। नामिच से ऐसा नहीं लग रहा है कि ये रूस में है, तो सही में ये रूस में है, अल्ब्रूस रूस। तो ये कहाँ पर है, रशिया। इसका हाइट कितना है, 5642 मीटर्स, ठीक। और एक चीज़ बता देता हूँ, ये जो अल्ब्रूस है ना, ये यूरोप जो है, पता है ना, रूस यूरोप में आता है, ठीक है। तो यूरोप जो है उसकी सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। साइड में डिस्क्रिप्शन खुला है, अगर आप देख पा रहे हैं तो लिखा है कि माउंट अल्ब्रूस जो है वो ना सिर्फ रूस की बल्कि यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है, हाईएस्ट और मोस्ट प्रोमिनेंट, मतलब सबसे ज़्यादा कह सकते हैं important, one of the most important, और सबसे हाईएस्ट भी है, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, अंकिता गुप्ता जी जो हैं 15 अगस्त के दिन ऐसा हमारा प्यारा तिरंगा बना रहे हैं, तो उसको अच्छा से बनाते हैं जी। ता तो, तो क्या करेंगे, बढ़िया से ऐसा माउंट अल्ब्रूस जो है उसमें तिरंगा झंडा फहराएंगे। ये बीच में अशोक चक्र हो गया, ठीक है।
अब रंग थोड़ा उन्नीस बीस हो ही तो तुमन हा थोड़ा से चला लूर भाई, ऐसे झन करूँ कि अरे ये हो गए वो हो गए कि क्या। तो एकदम केसर कलर तो नहीं है, थोड़ा सा रेडिश टाइप का, और नीचे तो पता ही आप लोग को कौन सा रहता है, हरा। तो इस प्रकार से हमारा जो तिरंगा झंडा है उसे 15 अगस्त को अंकिता गुप्ता जो माउंटेनियर हैं वो क्या करेंगे, माउंट एल्ब्रुस पर फहराएंगी। दिन क्या होगा, 15 अगस्त। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ सरकार जो है वो एक अभियान चला रही है। कौन सा अभियान है, तो यहीं पे लिख देता हूँ, नाम है हमर तिरंगा। यहाँ अच्छे से नहीं दिख रहा है क्या? चलो तो वापस ये देख रहे हो ना, एला देख रहे हो ना अच्छा से, पता चल गया ना। हाँ, अब चलो वापस। तो छत्तीसगढ़ सरकार जो है वो एक अभियान चला रही है। आंगा कहाँ चल देस संगवारी, वाओ वेरी गुड, गायबे हो गए। रहा रहा, कोई दिक्कत के बात नहीं है, आ जाइए भी, चिंता मत करो तुमन, हाँ कोई टेंशन के बात नहीं है। का है कई घाव इसने हो जातेगा, आंजत आंजत कानी कथे अच्छा दिखात दिखात पूरा गड़बड़। चलो कोई बात नहीं, अंकिता गुप्ता वाला जो साइड स्लाइड था ना उसमें आ जाते हैं अपन वापस से। ऐसने हो जाता कि बताहू झन कोई नहीं, बिकट खिसियाही मोला, कैसे कैसे करथा यार तहूँ हाँ की क्या, ये सब मजाक है। चलो आगे। हम्म, तो बेसिकली छत्तीसगढ़ सरकार क्या कर रही है, तो 11 से 17 अगस्त जो है ना, इसमें हमर तिरंगा अभियान चला रही है। क्या चला रही है? हमर तिरंगा अभियान। क्लियर है? तो 11 से 17 अगस्त तक क्या चल रहा है? हमर तिरंगा अभियान चल रहा है। और इसमें मैं आपको बता ही चुका हूं, अंकिता गुप्ता जी 15 तारीख को क्या करेंगी, माउंट एल्ब्रुस पे फहराएंगी तिरंगा। ये तिरंगा इनको कौन दिया है? तो हमारे मुख्यमंत्री श्री बघेल जी दिए हैं। ठीक है, और ये जो तिरंगा का हमर तिरंगा अभियान हम लोग 11-17 तक चला रहे हैं ना, जिसमें सरकार के द्वारा आह्वान किया गया है, छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा, आप सब अपने घर पे जहां आप रहते हैं वहां पर क्या करिए, तो तिरंगा जो है उसको फहराइए। आप 24 घंटा भी फहरा सकते हैं, दिन रात वाला टेंशन नहीं है। पुराने वीडियो में भी बता चुका हूँ कहाँ की है, तो कबीरधाम, ये भी आपको मैं बताया था थोड़ी देर पहले। क्लियर है ये? अच्छा, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो थोड़ा सा प्री का ओरिएंटेशन ज़्यादा है इसमें। आपको पूछेगा प्री में क्या-क्या पूछ सकता है, तो प्री में ना सबसे पहले पूछेगा कि किस खेल से संबंधित हैं, किस जिले से संबंधित हैं, कहाँ पर फहराया, क्लियर है? ये इंपॉर्टेंट है। कब फहराया, चलो एक क्वेश्चन ये भी ले लेना। ठीक, एक चीज और आप लोग सर्च करके मेरे को बताना, हाल ही में जनवरी 2022 में इन्होंने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट टास्क जो है उसको कंप्लीट किया है। आप लोग मेरे को सर्च करके बताना, जे बता ही तेल चॉकलेट मिली। ठीक है, अगला क्या है? बस्तर टाइगर। आप सभी को पता होगा कि बस्तर टाइगर के नाम से फेमस कौन थे, तो फेमस थे स्वर्गीय महेंद्र कर्मा जी। समझ में आया? तो 2013 में जो झीरम घाटी का कांड हुआ था उसी में इनकी मृत्यु हुई थी, डेथ हुई थी। क्लियर है? तो 5 अगस्त जो है ना, ये इनकी जयंती, बर्थ, ठीक है। और इसी के अवसर पर इनके ऊपर एक बुक लिखी गई है, नाम है क्या? बस्तर टाइगर। लेखक कौन है? कुणाल शुक्ला और प्रीति उपाध्याय। कुणाल शुक्ला और प्रीति उपाध्याय। तो बेसिकली क्या किया गया है, इस बुक का विमोचन किया गया है। किसके द्वारा किया गया है? तो हमारे मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के द्वारा। क्लियर है? एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कहेंगे तो इंपॉर्टेंस इसका प्री में है। प्री में क्या इंपॉर्टेंस है आपको सीधा पूछेगा। बस्तर टाइगर जो ये पुस्तक है ये किस पर आधारित है, एक। दूसरा इसके ले, अरे कैसे छो जाएगा नहीं करन दी का रिकॉर्डिंग है, इसके लेखक कौन है। क्लियर है? एक बात और याद रखिएगा, राज्य बनने के बाद का जो फर्स्ट कैबिनेट था उसमें कर्मा जी मंत्री भी थे। कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज, वाणिज्य एवं उद्योग, ये मंत्रालय उनके पास था। क्लियर है ये? ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं और आ जाते हैं इस वीडियो के आखिरी टॉपिक पर। तो बेसिकली हमारे राज्य में जो आयुष संचालनालय, डायरेक्टरेट ऑफ आयुष है, ठीक है। अब इसके अंतर्गत क्या-क्या आते हैं तो बहुत सारे हैं। आयुर्वेद, इंग्लिश में आयुर्वेद, योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा, योग एंड नेचुरोपैथी बोलते हैं, यूनानी सिद्ध को इंग्लिश में भी यूनानी सिद्ध बोलते हैं और होम्योपैथी को होम्योपैथी बोलते हैं। इन सभी के जितने आयुष संस्थाएं हैं, जितने आयुष ऑर्गेनाइजेशन है कह लो, उसमें हर मंथ, हर महीने पहले गुरुवार के दिन क्या किया जाएगा या किया जाता है, सियान जतन क्लिनिक जो है उसका आयोजन किया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है। इसमें क्या है, जो 60 ईयर्स से अधिक के बुजुर्ग लोग हैं तो बुजुर्ग लोग जिनका एज कितना हो चुका है सिक्सटी प्लस, तो उनको अगर किसी प्रकार की कोई समस्या है तो उसकी निःशुल्क जांच फ्री ऑफ कॉस्ट क्या किया जाता है, जांच की जाती है, देखा जाता है उसे, और उपचार तो ट्रीटमेंट भी किया जाता है। तो निःशुल्क जांच भी होगी और उपचार ट्रीटमेंट भी होगा, ठीक है। तो इन्वेस्टिगेट भी करेंगे और उपचार भी करेंगे। उपचार करने का मतलब क्या है भैया, तो ट्रीट करेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या है, ओपीडी ऑर्गेनाइज होता है, जाते हो ना आप लोग डॉक्टर के पास, ओपीडी टाइम के बजे हैगा, के बजे मिली डॉक्टर साहब, वही वाला ओपीडी। तो ओपीडी जो है वो लगती है और चिकित्सा, जांच और इलाज, इन्वेस्टिगेशन और ट्रीटमेंट वो कैसे दिया जाता है, निःशुल्क फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है, ठीक है। उसके साथ ही इन लोगों को काउंसलिंग भी दी जाती है ताकि ये लोग अपने स्वास्थ्य को बहुत अच्छे से क्या कर सकें, स्वास्थ्य का बेहतर देखभाल कर सकें। तो इसका इन लोगों को क्या दिया जाता है, काउंसलिंग भी दिया जाता है। क्लियर है? तो प्री पॉइंट ऑफ व्यू से कहोगे तो इंपॉर्टेंस थोड़ा सा कम है, पूछ सकता है कि ये कब, तो हर महीने के प्रथम गुरुवार। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से कहेंगे तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पेपर नंबर फाइव जो है उसमें सीधा पूछ सकता है सियान जतन क्लिनिक जो है उसको थर्टी वर्ड्स में ये क्या है करके बताइएगा, किसके द्वारा कब लगाया जाता है, उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव। क्लियर है? तीन पॉइंट बताना पड़ेगा। इसके अलावा स्वास्थ्य से संबंधित अगर कोई ऐसे आ रहा है तो उस ऐसे में भी क्या कर सकते हैं आप, इस कंटेंट को यूटिलाइज कर सकते हैं। चलिए, तो इसी के साथ कंटेंट तो खत्म हो गया। लास्ट में कुछ क्वेश्चंस हैं, इसको देख लीजिए। अगले वीडियो में क्या करेंगे, इनके आंसर्स को डिस्कस करेंगे, बट फिर भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप आंसर्स को ज़रूर कमेंट करके बताएं। हाल ही में विमोचन हुआ है बस्तर टाइगर नाम की पुस्तक का, ठीक है। इसका संबंध किससे है? अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से किस स्थान का नाम परिवर्तन नहीं किए जाने की घोषणा नहीं की गई है? तो ये थोड़ा ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो गया है। नाम परिवर्तन नहीं की जाने की घोषणा की गई है, ऐसे कर देना, मतलब किसका नहीं किया जा रहा है परिवर्तन, ये बताना, ठीक है। अगला, पंद्रह अगस्त को माउंट एल्ब्रुस की चोटी पर छत्तीसगढ़ के किस पर्वतारोही द्वारा तिरंगा फहराया जाएगा? ठीक है, देख लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, सही कथन का चयन करना है। कथन दिए हुए हैं आयुष संचालनालय और पहले गुरुवार को क्या होता है सब करके, तो उसके बारे में आप बता दीजिएगा मुझे कमेंट करके। फिर से सही कथन का चयन करना है, भोर बंधन जो राखी है उसके बारे में है, ठीक है। चलिए, तो आप लोग ये जो पांच क्वेश्चंस हैं इन सब का क्या करिएगा, आंसर मेरे को कमेंट करके बताइएगा। मैं आशा करता हूँ कि मेरा वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.